ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर के डिफरेंट एलिमेंट्स को आ, हम तीन हिस्सों में बांट सकते हैं या तीन डिफरेंट एस्पेक्ट्स हमारे जहन में अगर हों तो हम कल्चर को समझने में हमें मदद मिल सकती है। आ, क्योंकि अक्सर ये कन्फ्यूजन रहता है कि जो एक्टिविटीज़ जिस तरह से हम डेली अपनी रूटीन मैटर्स करते हैं, एक दूसरे से हम बातचीत करते हैं और जो बिज़नेस डेली हो रहा होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में उसकी एक्टिविटीज़ के प्रोसीजर्स, ऑपरेशंस किस तरह से हो रहे हैं, वो सब कुछ ही शायद कल्चर का हिस्सा है या शायद वही कल्चर है। तो अगर वो कल्चर से जुदा हैं तो कल्चर एक्चुअली क्या है? सो, हम आ, ये जा, जानना हमारे लिए ज़रूरी है कि तमाम तर एक्टिविटीज़ जो कि ऑर्गेनाइजेशन में हो रही हैं, जो नज़र आती हैं, जो डेली मालूमात हैं, वो कल्चर का एक हिस्सा है। वो कल्चर कम्प्लीटली नहीं है, उसका ताल्लुक होता है किसी ना किसी और हिस्से के साथ। सो, हम कल्चर को तीन हिस्सों में या तीन डिफरेंट एलिमेंट्स में डिवाइड कर सकते हैं। उसमें से पहला लेवल वो है जिसको हम आर्टिफैक्ट्स कहते हैं। आर्टिफैक्ट्स वो बज़ाहिर नज़र आने वाले सिंबल्स हैं of culture in the physical and social work environment, जिनको आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं, महसूस करते हैं, जो आपको डेली रूटीन में नज़र आएंगे, वो सिंबल्स, वो इंटरेक्शंस, वो बातचीत जो कि आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ईजीली ऑब्जर्वेबल है। सो, वो आर्टिफैक्ट्स लेवल वन का एलिमेंट है कल्चर का। वैल्यूज़ से मुराद वो चीज़ें हैं जिनको कि हकीकतन लोग सराहते हैं, पसंद करते हैं, जिनकी के रूट्स ज़रा गहराई में होती हैं। आप किसी भी चीज़ पे आ, को सराहते जिसको आप दिल से हैं, वो चीज़ आपके लिए वैल्यूएबल है, वो चीज़ आपकी वैल्यू का हिस्सा है, चाहे वो कोई इकदार हैं, चाहे वो कोई एसेट्स हैं, चाहे वो कोई रिसोर्सेज हैं, that is a valuable thing for you, what a matter for you. So values में दो तरह की अगेन होती हैं, एक espoused values, that is what members of an organization say they value, what they are telling you कि we really value this thing. लेकिन दूसरी है enacted. Enacted values वो हैं जिस पर कि एक्चुअल आपको नज़र आता है जब जब आप रिफ्लेक्ट करते हैं और देखते हैं कि एक्चुअली काम किस तरह हो रहे हैं, वो आर्टिफैक्ट्स जो कि सिंबल्स हैं, आप उनका एनालिसिस करते हैं तो आपको ये मालूम होता है कि एक्चुअल जो भी हो रहा है क्या वो उसके मुताबिक है जो लोग कहते हैं कि वो वैल्यू करते हैं, या दोनों में तजाद है। तो किस हद तक ये दोनों चीज़ें are going hand in hand. Number three is the assumption. These are the deeply held belief systems जो कि लोगों के जहन में मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से वो कोई भी एक्शंस करते हैं। तो इन तीनों एलिमेंट्स को एक्चुअली हम बिहेवियर्स के साथ लिंक कर सकते हैं, जो कि बिहेवियर्स हमें ऑर्गेनाइजेशन में देखने को मिलते हैं, जिसको कि हम तीन लेवल्स में, लेवल वन पे हम आर्टिफैक्ट्स कह सकते हैं या वो सिंबल्स कह सकते हैं जो कि आपको देखने में मिलती हैं। लेवल टू पे वैल्यूज़ आती हैं जो कि आप जो कहकर समझा रहे हैं कि ये चीज़ हमें, हम इसको वैल्यू करते हैं, या आपके अमल में जिसकी रिफ्लेक्शन है। और एजम्पशन वो deeper set of belief system है कि जो आपको नज़र आता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के जो कोर में उसके at the heart of it जो बिलीफ और सिस्टम होता है, जो अनकॉन्शियसली भी शायद जिसको आप सराह रहे होते हैं, ये उसकी बात है जहाँ पर कि हम एजम्पशंस में आते हैं। सो, इसकी गहराई में भी इसी तरह से फ़र्क होता है और इसके लेवल्स में भी फ़र्क होता है। फॉर एग्जांपल आर्टिफैक्ट्स आपको लेवल वन पे हैं, ये वो बज़ाहिर नज़र आने वाली चीज़ें हैं जो कि आपको बिल्कुल आपको सरफेस्ड नज़र आएंगी। अगर आप समझें कि जिस तरह आइसबर्ग पानी के नीचे नौ हिस्से होता है और एक हिस्सा वो बाहर होता है, तो आर्टिफैक्ट्स ये वो एक हिस्सा है जो कि पानी के बाहर है, जो विजिबल है और जिसको बहुत आसानी से आप देख सकते हैं। कौन सी चीज़ों से आप अप्रिसिएशन कर रहे हैं, लेजेंड्स क्या हैं, स्टोरीज़ क्या हैं, सेरेमनीज़ किस तरह से हो रही हैं, ऑर्गेनाइजेशनल लैंग्वेज कैसी है, फिजिकल स्ट्रक्चर कैसा है, डेकोर कैसा है, सॉफ्ट बोर्ड्स पे क्या चीज़ है, कॉरिडोर्स में क्या चीज़ आपको नज़र आ रही है। So these are the visible artifacts जिनका के ताल्लुक कल्चर ये तब उसका हिस्सा बनेंगी आर्टिफैक्ट्स जबकि इसका ताल्लुक इन दोनों बाकी लेवल से भी हो। नंबर टू लेवल पर आपके कॉन्शियस बिलीफ सिस्टम्स होते हैं, शेयर्ड वैल्यूज होती हैं जो कि आप different groups of people are just appreciating and valuing them as a shared value thing. Conscious beliefs evaluate what is good or bad, right or wrong, that is there. ये जो आपकी गुड और बैड की इवैल्यूएशन है ये इस हिस्से में हो रही होती है कि क्या चीज़ अच्छी है क्या बुरी है और उसके नतीजे में आप एक वैल्यू को एस्टेब्लिश करते हैं। शेयर्ड एजम्पशन या एजम्पशंस नंबर तीन पे सबसे जो लास्ट में और गहराई में जो हिस्सा है वो ये होता है जो कि आपके कोर बिलीफ सिस्टम्स होते हैं, मेंटल मॉडल ऑफ आइडियाज़ होते हैं, परसेप्शंस और बिलीफ्स हैं। इसका ताल्लुक रिलीजियस बिलीफ सिस्टम्स के साथ हो सकता है, किसी एक ख़ास ग्रुप के साथ हो सकता है जो कि इंतहाई जिसकी रूट गहरी होती है और इसको बदलना सबसे ज़्यादा मुश्किल होता है। और ये तीनों चीज़ें सीक्वेंशियल मैनर में चलती हैं, इन तीनों का ताल्लुक होता है, यानी आर्ट एजम्पशन से स्टार्ट होती हैं ये चीज़ें जो आपको बताती हैं कि क्या चीज़ अच्छी है और बुरी है, और उसके बाद में जब आपने उसका अंदाज़ा कर लिया तो फिर आपकी डेली रूटीन में आर्टिफैक्ट्स नज़र आएंगे, वो सिंबल्स नज़र आएंगे और एक्शंस जिनको आप वाकई अपने एक्शंस में उस अच्छाई के एहसास को नुमायाँ करते हैं कि ये चीज़ मेरे लिए अच्छी है तो मैं इसको किस तरह से प्रैक्टिस कर रहा हूँ या इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ।